जैसे ही गांधी बार्पराने कैप्टन अमरंदर सिंग से इस्तीफा देने को कहा पंजाब कॉंग्रिस के पूरवध्यक्ष सुनील जाखड की खुशी का ठेकाना ही नह रहा उन्होंने तुरंत ट्वीट किया और राहूल गांधी को बोल्ड फैसले के लिए पधाई दे डाली मतलब साफ है सुनील जाखड और राहूल गांधी के बीच खिचड़ी उसी दिन पक गई थी जिस दिन दोनों की मुलाकात हुई थी जिसके बाद सुनील जाखड ने अपने शद्यक्षन नहीं बनने देना चाहते थे वह समीकरन सिख और हिंदू कॉंबिनेशन का है जाखड के सिएम बनने से हिंदू भी खुश होंगे और कॉंग्रेस के साथ उठ खड़े होंगे सिखों का मोर्चा सिद्धू फत्य करेंगे लेकिन पंजाब के नए सिएम या यू पंजाबी संसकरण के समाधान का रास्ता निकाला है आश्चर जोनक धंग से नितरत्व के इस सहसिक फैसले ने ना सिर्फ पंजाब कॉंग्रेस के जंजट को खत्म किया बलकि इसने कारेकरताओं को मंत्र मुग्ध कर दिया और अकालियों की बुनियाद हिला दी है पंजाब सीम की दोड़ में अंभिका सोनी का नाम भी सामने आ रहा है 13 नवंबर 1942 को लाहोर में जन्मी अंभिका सोनी गांधी परिवार की बेहत खास हैं उन्होंने 1979 में इंदिरा गांधी के नितरतों में पार्टी जोइन की थी वह 1976 में पहली बार राज्यसभा सदस्य चुनी गई यूपिये सरकार में वह सूचनायवं प्रसारण मंतरी भी रही थी कॉंग्रेस को लगता है कि सिद्धू अगर किसी प्रतिदंदी के साथ जुड़ते हैं तो पार्टी को नुकसान पहुंचने की मारक शमता रखते हैं भले ही वह वेक्तिगत रूप से उनको बहुत मदद न करें वह अकाले दल में शामिल नहीं हो सकते हैं आम आदनी पार्टी निश्यत रूप से उनके लिए एक विकल्प है आम आदनी पार्टी निश्यत रूप से उनके लिए एक विकल्प है कि सिध्धू पंजाब का CM बनना चाहते हैं उनकी वजह से ही पंजाब में ये विवाद पैदा हुआ उन्हें CM बनाई जाने पर चर्चा हो सकती है